जय हिंद दोस्तों, सैनिक समाचारों में आपका हार्दिक स्वागत है। आज तीन बड़ी खबरें कवर करूंगा। सबसे पहले बात कर दूंगा एक अंग्रेजी प्रथा में बदलाव, बासठ कैंटोनमेंट हुए बंद, नेताओं का होगा अधिकार। समझ सकते हो आप, बासठ कैंटोनमेंट यानी आर्मी कैंटोनमेंट को बंद कर दिया है और यहां पर नेताओं का अधिकार होगा। दूसरी बात कहते हैं PCDA ने किया गुमराह और आगे क्या होगा, जवान जेसीओ के लिए जबरदस्त एडवाइजरी, और आप देखेंगे इसका वीडियो दोस्तों। और सेना के पांच जाबाज कमांडो का सर्वोच्च बलिदान, सेना हुई आक्रामक। खबरें करते विस्तार से। सबसे पहले बात कहता हूं एक मिलिट्री स्टेशन और कंटोनमेंट के बारे में, जहां फौज रहती है वहां बासठ कंटोनमेंट बंद करने का सरकार का ऐलान है और उनको एक निजी और नगर निकाय नगर निगम के अंडर लाने की प्रक्रिया है, यानी सेना का अधिकार होगा खत्म और वहां पर सिविल के जो नेता हैं उसकी उनकी होगी कमांड, चाहे आपकी पानी की व्यवस्था है, बिजली की व्यवस्था है, सारी व्यवस्था है। और इसके लिए क्या है खबर और लेटर ऑथेंटिकेटेड मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूं। सेना छावनी इतिहास, भारत का पहला आर्मी कैंट 260 साल बाद होने जा रहा है बंद और बड़ा बदलाव। यानी केंद्र सरकार ने सभी बासठ यानी बासठ पूरे देश में कैंटोनमेंट को भंग करने का बड़ा फैसला लिया है। इस फैसले से अंग्रेजों के जमाने से शुरू हुई छावनी व्यवस्था को खत्म किया जाएगा और इसको असैन्य क्षेत्र में परिवर्तित किया जाएगा। यानी आप समझ सकते हो, जरा हम आपके नॉलेज के लिए बताते, सभी को जानकारी होनी चाहिए कि कैंटोनमेंट यानी मिलिट्री कैंटोनमेंट और मिलिट्री स्टेशन में क्या अंतर होता है। मिलिट्री स्टेशन एकदम पैक होता है और अंदर पूरा मिलिट्री का अधिकार होता है। कंटोनमेंट ये अंग्रेजों के जमाने के होते थे, वहां पर लाल कुर्ती, सदर बाजार, ये छोटे मोटे बाजार सब होते थे और वो एरिया आर्मी का होता था। लेकिन अभी सरकार ने फैसला किया है कि आर्मी सिर्फ जहां आर्मी का इलाका है उसी के अंदर रहेगी, उनको मिलिट्री स्टेशन बनाया जाएगा और जो कंटेनमेंट है सारी व्यवस्थाएं वो नगर पालिका नगर निगम के अंडर दी जाएगी। बहुत सारे आपने देखा होगा लड़ाई झगड़े चलते रहते हैं, ये आर्मी का एरिया है, एनक्रोचमेंट का देखा होगा, बहुत सारे इशू हैं। सरकार ने बोला नहीं, फौज सिर्फ अपना काम करेगी, बाकी जो भी फौज का अधिकार क्षेत्र है वो उनसे ले लिया गया है और ये सिविल को दिया जाएगा, नगर पालिका नगर निकाय, बाकी सारी पानी जल और बिजली ये व्यवस्थाएं ये सब लोग ये देखेंगे। और इन बोर्डों को भंग करने की पूरी न्यूज है और मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ क्या क्या चीज़ आप पढ़ सकते हो कि धीरे धीरे छावनियों में लोग क्यों रहते थे, क्या प्रॉब्लम थी, ये सारी चीज़ें। फिर इसके ऊपर एक लेटर है government of India ministry of defence का, जो नोटिफिकेशन है सत्ताईस अप्रैल दो हज़ार तेईस का। उन्होंने कहा in exercise of power conferred the sub section and section of three cantonment act दो हज़ार छः forty one of दो हज़ार छः of central government hereby declares that the cantonment of Khas Yol limit which are defined notification number S R O दो हज़ार dated इकतीस जनवरी 42 shall cease the cantonment with effect from date of publication is notification. यानी और उन्होंने बहुत जल्दी लेटर दे दिया है कि नहीं, ये जितने कंटोनमेंट है ये सब सीज कर दिए गए, इनमें बदलाव होगा, आर्मी सिर्फ आर्मी का काम करेगी, बाकी ये नगर निगम जाएंगे। मतलब शायद ये कईयों को झटका लगेगा कि फौज के ऊपर एक और कैंची है, यानी बदलाव के नाम पर एक अधिकार को छीनने वाली बात कही गई है। दूसरी बड़ी बात कहते हैं दोस्तों, जैसा कि हमने कहा है कि PCDA की साइट अभी बंद चल रही है और PCDA की साइट पे एक गूगल पे जाके एक फेक नंबर अपलोड कर लेना और उस पे जाके कई लोग झांसे में जेसू जबान आ रहे हैं। कल एक मैंने हवलदार का वीडियो डाला था, आज मैं उसका थोड़ा सा आपको दिखा देता हूं कि उनका स्पर्श में माइग्रेट न होना, उनका pension बढ़ोतरी न होना, उनका एरिया न आना, ये तीनों के कारण वो ढूंढ रहे थे। उन्होंने PCDA के पे ये नंबर मिला, एक बंदे ने इनको झांसे पे लिया और 18,200 इनके अकाउंट से डिडक्ट कर दिए। बिल्कुल सही बात है। और आज PCDA स्विच ऑफ है तो आखिर करें तो करें क्या? जब बैंक जाते तो बोलते हमें नहीं पता, कोई जवानों की मदद नहीं कर रहा है, कोई बात नहीं, आप इसके लिए सीपी ग्राम पे जाइए और ये वीडियो सुनिए।
आदरणीय साहब और बहादुर जवानों को संजय का प्रणाम। जय हिंद, जय भारत। मैं SainikJeevan चैनल और भदौरिया साहब और अपनी तरफ से आप सभी लोगों का हार्दिक अभिनंदन करता हूं। मैं आपके साथ में कुछ एक जानकारियां जो देखने में आई है स्पर्श और सीपीपीसी के द्वारा जो कमियां उनके बीच में पाई गई हैं, उनके संदर्भ में मैं आपके साथ में कुछ एक जानकारियां साझा करना चाहता हूं। देखने में आया है कि टोटल हमारे जो पेंशनर और फैमिली पेंशनर जो हैं इस वक्त तैंतीस या चौंतीस लाख में से इक्कीस लाख बहत्तर हज़ार सात सौ उनहत्तर लोगों का जो माइग्रेशन है आज की डेट में स्पर्श के बीच में हो पाया है। ये गति पहले बहुत तीव्र थी, लेकिन कुछ दिनों से ये गति काफ़ी, इस गति में काफ़ी कमी पाई गई है। कमी पाने का कारण शायद PCDA की अपनी मजबूरियां हैं, स्टाफ की वजह से या कोई और दूसरी मजबूरियों की वजह से। और दूसरा देखने में आया कि PCDA की जो वेबसाइट है, जब पेंशनर को या फैमिली पेंशनर को कोई समस्या आती थी तो वो क्या करते थे कि PCDA की वेबसाइट में कंप्लेंट दर्ज करते थे। तो दर्ज करने से क्या होता था कि PCDA उसके ऊपर रिप्लाई देता था, चाहे वो एक महीने बाद ही उसका रिप्लाई हमें देता था। परंतु अभी देखने में आया है कि बहुत ज़्यादा लोगों का अभी फर्स्ट इंस्टॉलमेंट और ना ही उनकी बड़ी pension और ना ही फैमिली पेंशनर की कोई भी इंस्टॉलमेंट और ना ही उनका कोई पैसा अभी तक खाते में आया। तो क्या हो गया कि इस, इस वजह से वो लोग सब बहुत ज़्यादा विचलित हो गए हैं। विचलित होने का कारण भी उनका बिल्कुल जायज़ है, परंतु क्या है कि कई केसों में ऐसे देखने में आया है कि विचलित होने के बाद वो लोग क्या कर रहे हैं, किसी ऐसे गूगल से नंबर निकाल के फ्रॉड लोगों के झांसे में भी अपना पैसा गंवा रहे हैं। तो ऐसा ना करें, विचलित ना हों और जब PCDA की जो वेबसाइट हमारी जो बंद है, अभी हम कंप्लेंट कहीं दर्ज नहीं कर पा रहे हैं, तो क्या है कि भारत सरकार द्वारा हमारे लिए ये एक बहुत अच्छा प्लेटफॉर्म भारत सरकार द्वारा बनाया गया है, सीपी ग्राम। हम क्या कर सकते हैं, सीपी ग्राम के ऊपर अपनी अपनी जो समस्या है उनको अंकित करवा सकते हैं। अंकित करवाने से क्या होगा कि अगर हमारी कोई समस्या है तो उसके भी बाद उसका कोई ना कोई रिप्लाई आगे से उनको देना पड़े पड़ेगा। तो मेरा आग्रह है कि अगर कोई भी ऐसी समस्या है किसी को भी, तो ज़्यादा से ज़्यादा सीपी ग्राम के ऊपर फोकस करें, क्योंकि PCDA की वेबसाइट तो बंद है। सीपी ग्राम पे क्या होगा कि सीपी ग्राम पे जब आपका समस्या जाएगी तो वो कंसर्न डिपार्टमेंट और मिनिस्ट्री को जाएगी, तो वहाँ से आपको जवाब पक्का हंड्रेड परसेंट आपको दिया जाएगा। तो मैं आपसे यही आग्रह करता हूँ कि अपनी जितनी भी समस्याएं ज़्यादा से ज़्यादा सीपी ग्राम के माध्यम से हल कर।
और ये हैं हमारे फौजी भाई हैं संजय ठाकुर हैं, इन्होंने कहा है कि जिसके पास साइबर कैफे या बहुत सारी चीज़ें नहीं समझ में आती वो हमसे कांटेक्ट करे, मैं सीपी ग्राम पर जा कर के उसकी कंप्लेन दर्ज कराऊंगा और उसकी जो भी संभव हेल्प होगी मैं करूंगा। आपको इधर उधर भटकने की ज़रूरत नहीं है। यदि आपके पास कोई संसाधन नहीं है, हम समझ सकते हैं कि फौजी भाई हमारे कितने अवेयर होते हैं, कब ये इंटरनेट कंप्यूटर साइबर ये नहीं पता होता है, तो आप थोड़ा भरोसा करिए। यदि आपका कहीं काम लटका है, कईयों का एरियर नहीं आ रहा है, कहीं ना कोई कंप्लेन देनी है, कईयों का स्पर्श का माइग्रेट नहीं हुआ है, कईयों का लाइफ सर्टिफिकेट अपडेट हुआ है, बहुत सारी समस्याएं चल रही हैं, बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनके pension नहीं आए जो हमसे बात करते हैं। हमने इनसे बात की, आप प्लीज़ हेल्प करिए, आप ऐसा काम करते हो तो जो लोग इनका नंबर नीचे है फ्लैश हो रहा है, आप इनकी बात को सुनिए और इनसे जुड़कर अपना काम आसान करा सकते हो। एक और बात कहते हैं दोस्तों, पांच सेना के कमांडो का बलिदान, जैसे कि आप देख सकते हो कल रजौरी में अब बहुत बहत्तर घंटे से एक मुठभेड़ चल रही है आताताइयों के बीच, हमारी सेना के बीच। हमारी सेना को बहुत बड़ा नुकसान हुआ है, यानी सेना के पांच कमांडो, कल जैसा एक अफसर और छह जवान घायल हुए थे और जिसमें से दो वीरगति को प्राप्त हुए थे और उसमें से भी आ, तीन लोगों ने उधमपुर हॉस्पिटल में जाके दम तोड़ दिया और उसमें एक सेना का बड़ा अधिकारी है वो आ, अभी अंडर ट्रीटमेंट है। लेंस नायक रुचिन रावत उत्तराखंड के हैं और पैराट्रूपर सिद्धांत छत्री वेस्ट बंगाल का, नायक अरविंद हिमाचल के हैं, हवलदार नीलम सिंह जम्मू एंड कश्मीर के हैं और पैराट्रूपर प्रमोद नेगी ये हिमाचल के हैं। और ये देश के लिए इन्होंने सर्वोच्च बलिदान दिया है। हम वीर जवानों को भावभीनी श्रद्धांजलि देते हैं और शोकाकुल परिवारों को प्रति गहरी संवेदनाएं हम प्रकट करते हैं। और ये अब सेना आक्रामक हो गई है और आप समझ सकते हो कि ये लगातार ऑपरेशन अभी खत्म नहीं हुआ है, चल रहा है। हम ईश्वर से प्रार्थना करते हैं का जो भी जो घायल हुए हैं वो जल्दी स्वस्थ हो जाएं और सेना को कामयाबी मिले। ये है सेना का जीवन, कितनी परिस्थितियों से जाता है। आज इतने पांच परिवारों की आ, क्या हालत होगी आप ये भी देख सकते हो, इनके फोटो भी देख सकते हो। कहना आसान है, करना अब तो बहुत ही मुश्किल है। कम से कम हम महसूस तो कर सकते हैं बाकी लोग कि सेना के जवानों को कितनी तकलीफ होती है। अब आज ये पांच परिवार चले जाते तो उनके परिवार आजीवन इस दर्द को नहीं हम कभी भुला पाएंगे। शायद अब समाज की हम सबकी जिम्मेदारी बनती है कि संवेदनाएं नहीं, उनके लिए हम एक कदम आगे बढ़ के कुछ करें। आज की खबर में इतना ही, धन्यवाद।